तो वैसे तो ये एक ही लफ्ज में मैं सत्संग ले सकता हूँ। क्या भगवान है? हाँ भगवान है, हो गया। <laughs> पर आप मानेंगे नहीं ना, आप कहाँ पे मानने वाले हो? <clears throat> क्योंकि अभी कुछ घटनाएँ ऐसी घट रही है कि बहुत सारे लोगों ने मुझे ये सवाल पूछा है और उसमें से यंगस्टर्स तो ज़्यादा है। सब जो यंग जनरेशन के बच्चे हैं वो बोल रहे हैं कि Maulijee भगवान सच में है? और अगर मैंने उनको कहा कि भाई है, तो तुरंत वो सवाल करते हैं कि अगर भगवान है तो मुझे ये बताइए कि अगर भगवान है तो इन कुछ दिनों से भगवान का मंदिर हो या मस्जिद हो या फिर कोई चर्च हो, क्यों ऐसी बातें हो रही है जो भगवान के मंदिर में नहीं होना चाहिए? तो फिर भगवान कहाँ है? समझ रहे हो? <clears throat> आपके भी मन में कुछ सवाल शायद होंगे। अगर कुछ सवाल है तो आप कमेंट लिख सकते हो, तो अगर मैंने वो देखा तो बात करते करते उन सवालों पे भी हम चर्चा करेंगे। तो सिंपल है, भगवान है, पर मैं जो कह रहा हूं कि भाई भगवान है, तो आपका जो भगवान है वो भगवान और मेरा जो भगवान है वो भगवान शायद अलग हो सकता है। ये पहले समझ लो। जो आपने समझ लिया है कि भाई ये भगवान है, सच में पहले ये तो जान लो कि भगवान क्या है। अगर आप सिर्फ ये कह रहे हो कि मंदिर की जो मूर्ति है बस वही मेरे लिए भगवान है, तो मैं ये कह रहा हूं कि भाई सिर्फ वही मेरे लिए भगवान नहीं है, इसलिए भगवान की व्याख्या क्या है, परमात्मा की व्याख्या क्या है, ये पहले आप मुझसे सुनो।
सुन रहे हो सब लोग? क्या मैं आप तक पहुँच रहा हूँ ठीक तरीके से? हाँ या ना बताइए तो मैं आगे जा सकता हूँ। हम्म आज हिंदी है, बराबर है। <laughs> तो चलो ये देखेंगे हम कि क्या है भगवान। और जो लोग कहते हैं कि भगवान नहीं है, उनके लिए मैं ये कहता हूं, चलो हाँ यस, तो सुन रहे हैं आप, तो, तो अभी सत्संग शुरू करेंगे। भगवान है, यस भगवान है। नहीं है तुम जो लोग ऐसा कहते हैं कि भाई भगवान नहीं है, उनसे मैं ये पूछता हूं कि क्या आपका जन्म आपके माँ बाप के सिवाय हुआ है? अगर आपका जन्म हुआ है तो आपके माँ या बाप, माँ बाप है या नहीं है, ये मुझे बताइए कि आप स्वयंभू हो। तो अगर मुझे जन्म लिए, लेने के लिए माँ बाप चाहिए, तो इसका मतलब ये है कि जिस जिसका जन्म होता है, जो जो कुछ भी निर्माण होता है, उस निर्मिति का निर्माता होता ही है। आप समझ रहे हो? जैसे आपका और मेरा जन्म हुआ तो माँ बाप की जरूरत है, तो ये सारी सृष्टि जो निर्माण हुई है, तो आप मुझे बताइए इस सृष्टि का कोई तो निर्माता है या नहीं है? हाँ या ना? हाँ। तो if there is a creation there must be a creator. तो वो जो है क्रिएटर, वो जो शक्ति है जिसने आपको हमको इन सब सृष्टि को निर्माण किया है, उस शक्ति को, उस परम ऊर्जा को मैं कहता हूं भगवान, जो हर कण कण में है। डिस्कनेक्ट हो गया था, फिर अभी आ रहा है। तो क्या बता रहा था मैं कि if there is a creator, if there is a creation, there must be a creator. तो जिस किसी ने, जिस किसी शक्ति ने इस सृष्टि को निर्माण किया है, वो शक्ति ही मेरे लिए भगवान है। कहाँ है वो शक्ति? कण कण में है, तुझ में है, मुझ में है। और जो लोग ये कहते कि भाई भगवान है ही नहीं, भगवान नहीं है, तो उन लोगों को मैं ये कहता हूं, अगर कोई ऊर्जा है ही नहीं तो उनके लिए मैं ये कहता हूं कि जब हमारा जन्म हुआ था तो हम कुछ ट्रेनिंग लेके नहीं आए थे।
हमें किसी ने सिखाया नहीं था कि जब माँ के पेट से हम बाहर आएँगे तो ज़िंदा रहने के लिए हमें पहले एक ही काम करना है, मतलब वो है सांस लेना, श्वास लेना। किसने सिखाया हमको श्वास लेने के लिए? जब माँ के पेट से आप बाहर आ गए तो सबसे पहले आपने श्वास लिया, ये प्रेरणा आपको किसने दी, बताइए। मुझे जिंदा रहने के लिए मुझे दूध पीना है तो दूध पीना आपको किसने सिखाया? बोलना, चलना, हंसना, रोना किसने दिया है ये? तो वो जो है, जो सब कुछ देता है हमें, वो जो ऊर्जा है, वो ऊर्जा मेरे लिए भगवान है, ये पहले जान लो। सिर्फ मंदिर में बैठी हुई वो मूर्ति वही नहीं है, वो तो है ही, क्योंकि वो ऊर्जा तो कण कण में है। तो मेरे लिए अब ये जान लो भगवान का मतलब क्या है। क्या है भगवान? हम सब में बसी हुई शांत सृजनात्मक जो पॉजिटिव एनर्जी है, वो एनर्जी है भगवान, जो सब में है, आप में है, मुझमें है, सब में है। हाँ, उस एनर्जी को शायद आप कुछ अलग-अलग नाम दे सकते हैं। कोई अल्लाह कहेगा, कोई यीशु कहेगा, कोई कृष्ण कहेगा, कोई बुद्ध कहेगा, कोई महावीर कहेगा। आप नाम अलग-अलग दे सकते हो, पर जो नामों के परे है, नाम तो आपने दिए हैं। इसीलिए मैं क्या कह रहा हूं, दोबारा मैं कह रहा हूं, जो आपने निर्माण किया है वो नहीं है मेरे लिए भगवान, जो मनुष्य ने निर्माण किया है वो नहीं है मेरे लिए भगवान, जिसने हम सबको निर्माण किया है वो शक्ति मेरे लिए है भगवान। समझ रहे हो? पहले जान लो क्या है भगवान। वो शक्ति, वो शांत स्वरूप चेतना जो तुझ में और मुझमें बसी है, वो शांत स्वरूप सृजनात्मक चेतना, ये है मेरे लिए भगवान। कहाँ है वो? सब तरफ है, हर कण कण में है। शायद आप अभी नहीं पहचानेंगे उसे, क्योंकि उस शक्ति के सागर में ही तुम, मैं, सब लोग हो। जैसे किसी मछली को ये पूछा जाए कि भी सागर है, तो बोलेगी सागर ऐसा कुछ है ही नहीं, सागर ये झूठ है, समुद्र नहीं है, सागर नहीं है, क्योंकि उसका जन्म भी सागर में ही हुआ है और वो मरने वाले भी सागर में ही है। तो पानी का जो सागर है, मछली को ये नहीं पता कि पानी का सागर है, क्योंकि उसका जन्म ही उसमें हुआ है। बस जैसा वो पानी का सागर है, ऐसा ही पूरे अपने जो शांत स्वरूप चेतना है, जो ऊर्जा है, उसके सागर में आप मैं जन्म लेते हैं, जो कण कण में बसा है। और आप और मैं उस सागर की एक बूंद हो, सागर की एक लहर हो, जो निर्माण होती है उस सागर से और फिर से चली जाती है उस सागर में। तो है भगवान है, पर भगवान माने मेरे लिए क्या है, जो मनुष्य ने निर्माण किया है मूर्ति वो नहीं है, मेरे लिए भगवान है जिसने हम सबको निर्माण किया है, वो सृजनात्मक शक्ति, इसका मतलब है भगवान। तो क्या फिर मंदिर को, मंदिरों की जरूरत नहीं है? तो क्या फिर मूर्तियों की जरूरत नहीं है? उनकी भी जरूरत है। जो लोग ऐसा कहते हैं कि मंदिर में क्यों जाना भाई, क्या है मूर्ति में है, उन लोगों के मैं लिए कहता हूं, क्या आपके घर में आपके माँ या बाप का फोटो है? है। आपके मोबाइल में आप डीपी रखते हो या आपके मोबाइल में भी आपके माँ बाप के फोटो है? तो मैं आपसे कहता हूं कि फेंक दो सारे फोटो, जला दो उनको, थूको उन पे। क्या आप थूकेंगे उन फोटो पे? नहीं। क्या फेंक देंगे उन फोटो को? नहीं। अरे भाई माँ बाप तो है ना। हाँ माँ बाप तो है, पर ये फोटो जो हमने रखे हैं ये उनके प्रति कृतज्ञता का भाव है, वो हमारा प्यार है। उस फोटो को देख के बार बार हमें ये समझ में आता है कि इनसे हमारी शुरुआत हुई है, इनके वजह से हम है। समझ रहे हो? तो मंदिर में भी जाना ही चाहिए, मस्जिद में भी जाना ही चाहिए, मूर्ति भी चाहिए ही, पर वो मूर्ति सिर्फ शुरुआत है, वो मूर्ति या मंदिर एक प्रतीक है। प्रॉब्लम हमारा ये है, हम वहीं पे रुक गए हैं, हम आगे नहीं जा रहे हैं। मंदिर से शुरुआत करो, मूर्ति से शुरुआत करो और जाओ अपने अंदर, झांको अपने अंदर, जिस हृदय में वो परमात्मा स्वरूप, वो ऊर्जा स्वरूप परमात्मा बैठा है।
सब तरफ है वो, उसी से शुरुआत है और उसी में जाना है। थर्मोडायनामिक्स का पहला नियम ही है, energy can not be created, can not be destroyed, it can be transfer from one form to another form. ये पॉजिटिव शांत स्वरूप चेतना ही परमात्मा है, पर हमारे लिए वो शांत स्वरूप चेतना को जानना ये महत्वपूर्ण नहीं है। हमारे लिए उस शक्ति को हमने जो नाम दिए हैं और जिस मजहब ने, जिस धर्म ने वो नाम दिया है, वो नाम इंपॉर्टेंट है, वो धर्म या मजहब इंपॉर्टेंट है। और इसीलिए होता ये है कि भगवान के नाम पे से सबसे ज्यादा राइट्स दंगल हो रही है। आप समझ लो। और ये भी पहले आप जान लो कि ये जो मैं आपसे कुछ कह रहा हूं, ये किताबों की रटी हुई बातें नहीं है, मैंने कहीं पढ़ा पढ़ा नहीं है, मैं कोई ज्ञानी नहीं हूं, संत नहीं हूं, पंडित नहीं हूं। जो कुछ भी मैं आपसे अभी कह रहा हूं ये मैंने महसूस किया है, ये मैंने जाना है, मेरा यकीन नहीं है। यस, मुझे ये पता है कि भाई हाँ भगवान है, उस शक्ति के स्वरूप में भगवान है। शक्ति के प्रतीक अलग-अलग हो सकते हैं, ये आप समझ लो। शक्ति के रूप अलग-अलग होते, हो सकते हैं। भगवान क्या है? ये सब रूप जिस अरूप से शुरुआत हुए हैं वो अरूप तत्व यानी भगवान है। ये सब आकार जिस निराकार में शुरू होते हैं और जिस निराकार में चले जाते हैं, विलीन हो जाते हैं, वो निराकार तत्व यानी भगवान है। समझ रहे हो? जो कण कण में बसा है, पर हर चीज मानना नहीं है, जानना है, और हर चीज जानने का एक रास्ता है। अभी आप आगे मत जाइए, आगे की मत सोचिए ऐसा क्यों है वैसा क्यों है, समय बताने वाला हूं। अभी आप यहीं पे रहिए, मैं अभी क्या बता रहा हूं, बस यही सोचिए। नहीं फिर भगवान के मंदिर में ऐसा क्यों हो रहा है? अरे भाई आप पहले अभी मैं जो कुछ कह रहा हूं वहीं वहीं पे रहिए, आप अपनी गाड़ी भगाओ मत जोर से, अभी मेरे साथ रहिए। पहले ये जान लो भगवान क्या है। भगवान है सब तरफ फैली हुई शांत सकारात्मक सृजनात्मक शिव शक्ति। मंदिर जरूरी है, मस्जिद जरूरी है, चर्च जरूरी है। क्यों? क्योंकि उस वहां से शुरुआत करनी है, वहां से शुरुआत करनी है।
वो सिर्फ प्रतीक है, जानना है हमें। वो हमने बनाया है। क्यों बनाया है? क्योंकि कहीं तो एक जगह ऐसी चाहिए जहां हम कृतज्ञ हो सके। तो मंदिर में भी जाना चाहिए। क्यों जाना चाहिए? धन्यवाद देने के लिए। वही आपके वजह से मैं हूं, उस शक्ति के वजह से मैं हूं, मैं वो शक्ति का एक अंश हूं। पर आप जाते हो मांगने के लिए, मांगने के लिए। मतलब आपके लिए आपका मंदिर, आपकी मस्जिद, आपका अल्लाह, आपका भगवान क्या है? क्रेडिट कार्ड है, बैंक है कि वहां पे जाओ, एक नारियल फोड़ो, माथा टेको, कुछ नवज बोलो और बस भगवान जी अगर आपने ये दिया तो मैं आपको ये दूंगा। मतलब आपके लिए भगवान है बैंक, क्रेडिट कार्ड, आपके लिए भगवान है एक बिजनेस। क्या आप कभी गए हो उस परमात्मा स्वरूप शक्ति को जानने के लिए? क्या आप कभी उसके साथ बैठे हो? क्या आपने कभी जाना? मैं ये कहा हूं कि ये मानना नहीं, ये जाना है। जो लोग ये कहते हैं कि भगवान है, ये भी उनकी जानकारी है। जो लोग ये कहते हैं भगवान नहीं है, ये भी उनकी जानकारी है। फील किसने किया है, महसूस किसने किया है? किसी ने बोला, जिस संस्कार में, जिन लोगों के साथ, जिन विचारों को सुनते हुए आप बड़े हुए हो, बस वो, वो आप विचार हो गए। आधा ही सुनो, पूरा ध्यान दे के सुनो, ये बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि आज की जनरेशन ऐसी हुई है कि वो भगवान को मानते ही नहीं। क्यों मानते नहीं? क्योंकि उन्होंने जाना नहीं है, उन्होंने फील नहीं किया है। एक आस्तिक था, एक नास्तिक था। आस्तिक भगवान को मानता था, नास्तिक भगवान को नहीं मानता था। दोनों अपने अपने विचारों पे फिक्स, दोनों मिल गए। दो घंटे एक दूसरे से उन्होंने बात की और आस्तिक ने उसको पटाख दिया, उन, उसको बता दिया, पूरे एक एक पॉइंट बता दिया कि कैसे भगवान है। नास्तिक को बताया, नास्तिक ने बताया कैसे भगवान नहीं है। दो घंटे बात की। जब दो घंटे के बाद दोनों अलग अलग हुए, जो आस्तिक था वो उसकी बातों की वजह से नास्तिक हो गया और जो नास्तिक था ये इसकी बातों की वजह से आस्तिक हो गया। <laughs> तो इसकी आस्तिकता भी झूठी, इसकी नास्तिकता भी झूठी। कैसे फील करायचे लिखा है किसी ने, ये मैं बता रहा हूं, मैं यही बता रहा हूं कि आगे मत भागो भाई, आगे मत भागो, सब कुछ बताने वाला हूं।
तो अगर पहले तो ये है कि उसे जानना है, उसे महसूस करना है। पहले कुछ मत बोलो, पहले ये मत बोलो कि भाई अगर ऐसा है तो वैसा है तो ये क्या है। अगर मैं आपको कहता हूं कि आपके घर के बाहर एक रास्ता है, जाके देखो, आप यहीं पे बैठे हो मुंह फुलाए हुए, यहीं पे से देखते हो कहां पे रास्ता, यहां पे दीवार है, यहाँ पे दीवार है, यहाँ पे खिड़की है, यहाँ पे मेरा टीवी है, Maulijee झूठ बोल रहे हैं। अरे भाई तू तेरा इतना जो बड़ा बोझा है ना, वो उठा, दरवाजा खोल, बाहर जा, और दरवाजा खोल के जब तू बाहर जाएगा तब तुझे रास्ता दिखेगा ना। हर एक बात जानने के लिए एक रास्ता है, और इसीलिए हमारे भारत में शुरुआत गुरुकुल से होती है। अभी हम जो बच्चे सीख रहे हैं वो क्या सीख रहे हैं? Physics, chemistry, mathematics. क्या किसी ने आपको बचपन से, किसी स्कूल ने अपने सांसों को, श्वास को देखना ये सिखाया है? अपने विचारों को देखना ये सिखाया है? खुद के साथ रहो ये सिखाया है? कभी भजन गाओ ये सिखाया है? कभी नामस्मरण करो ये सिखाया है? नहीं सिखाया है। और इसीलिए हमने उसे जाना ही नहीं, हम उस रास्ते पे कहीं गए ही नहीं है। जब हम उस रास्ते पे जाएंगे तो हमें पता चलेगा, हाँ ये रास्ता है। ध्यान एक रास्ता है, श्वास एक रास्ता है, प्राणायाम एक रास्ता है कि जिससे हम उस ऊर्जा को महसूस कर सकते हैं। समझ रहे हो? अगर कोई रबर मैंने हाथ में लिया, जानने का रास्ता क्या है देखो, अगर कोई रबर मैंने हाथ पे लिया और उस रबर को यहां से यहां तक खींचा, जब मैं उसको खींचूंगा तो बोलिए उसमें क्या आ जाएगा? तनाव आ जाएगा, बराबर है। तो ये टेंशन, ये तनाव मुझे अगर कम करना है तो मुझे क्या करना चाहिए? इस रबर को छोड़ देना चाहिए, बराबर है। तो मुझे ये बताइए कि जब मैं खींचता हूं तो तनाव क्यों आता है? क्यों आता है तनाव? और जब मैं छोड़ता हूं तो क्यों चले जाता है वो तनाव? एक ही बात, जब जब मैं मेरे मूल अवस्था में जैसा उस परमात्मा, जैसा उस शक्ति ने मुझे बनाया, जब जब मैं मेरे मूल अवस्था में होता हूं, मैं भगवान के साथ होता हूं।
और जब मैं मुझसे ही मेरे मूल अवस्था से दूर चले जाता हूँ, तब मुझे टेंशन आती है। तो जो लोग ये बोल रहे कि भाई भगवान के मंदिर में रेप हुआ, कहाँ है भगवान, ये पॉलिटिक्स खेल रहे हैं, उनकी बातों पे मत जाओ, क्योंकि इसने कभी खुद को देखा ही नहीं, कभी जाना ही नहीं। क्या इसने आज तक कभी नाम लिया है भगवान का? क्या कभी इसने आज तक श्वास को देखा है? क्या किस कभी इसने आज तक कभी फील किया है उस एनर्जी को? ये देख रहा है सिर्फ शरीर। और इस शरीर को जिसने निर्माण किया है उस परम ऊर्जा को मैं कह रहा हूं भगवान। मंदिर में भगवान क्यों नहीं किया भगवान उसको मदद? भगवान की जो मूर्त है वो सिर्फ प्रतीक है। ये तेरी मेरी ये जिम्मेदारी है कि उस भगवान को जानना। मंदिर की मूर्ति सिर्फ प्रतीक है, समझ रहे हो? जैसे मैंने अभी बताया था कि यहाँ पे मूल अवस्था में है भगवान। जब जब मैं मेरे मूल अवस्था से दूर चले जाता हूं तो यहाँ पे मैं भगवान के साथ नहीं। हाँ, तू मंदिर की मूर्ति के सामने होगा, भगवान के साथ नहीं। तू मंदिर में होगा पर भगवान के साथ नहीं, क्योंकि भगवान ये प्रतीक है। भगवान है तेरे में अंदर की कॉन्शियसनेस, एक ऊर्जा, समझ रहे हो? तो यहाँ पे रेप है, यहाँ पे प्रॉब्लम है, यहाँ पे झगड़े है, यहाँ पे तान है, यहाँ पे प्रॉब्लम है, यहाँ पे सब गलत गलत बातें। जब जब मैं मेरे मूल अवस्था से दूर गया हूं यहाँ पे प्रॉब्लम है। जब ये आदमी यहाँ पे जो है फिर से एक रास्ता पकड़ेगा, पकड़ेगा और यहाँ पे आ जाएगा, तब जो वाल्या कोळी है वो वाल्मीकि बन जाएगा। जो अंगुलीमाल डाकू था वो संत अंगुलीमाल बन जाएगा। ये रास्ता है, ज्ञान योग एक रास्ता है। सिर्फ ज्ञान योग एक रास्ता ऐसा है, अध्यात्म एक रास्ता है। अध्यात्म का मतलब क्या है? भगवान के सामने माथा झुको नहीं, माथा झुक के शुरुआत करो, पर ये बात है कि वहां से शुरुआत करके अपने अंदर जाओ। जब हम, हम खुद को देखते हैं, जब हमारे श्वास को देखते हैं, तो श्वास ऐसा एक धागा है जो इस शरीर को उस शक्ति से जोड़ता है। तो ये कब किया आपने? और जो खुद को संत कहलाते हैं वो तो भी देखिए, उनका शरीर देखिए, उनकी आंखों में देखिए, उनकी बातें देखिए, भगवान के बारे में बताते हैं। मैं भगवान के बारे में नहीं बता रहा हूं, मैं भगवान की, भगवान के बारे में नहीं, मैं कह रहा हूं कि बातें नहीं, जानो उसे जो आप सब में लो, सब में है।
समझ रहे हो? कभी ध्यान तो करो, कभी प्राणायाम तो करो। आप सब लोगों ने अलग अलग नाम दिए हैं और नाम में आप चले गए हो, और इसीलिए आपका अल्लाह हिंदू का नहीं हो सकता और आपका कृष्ण मुस्लिम का नहीं हो सकता। ये किसी ने बताया ही नहीं है कि सभी की, समझ रहे हो? तो मस्जिद हो या चर्च हो या मंदिर हो, ये क्यों है? जैसे स्कूल में अगर बच्चा नहीं गया तो सीख सकता है क्या? ज्ञान तो है भाई, पर सिखाने के लिए कोई चाहिए। ऐसे ही हमारे मंदिर, वो ऊर्जा तो है, पर मंदिर, मस्जिद या चर्च क्यों है? वहां पे जाओ, आंखें बंद करके खुद को देखो, खुद के मूल स्वरूप में जाओ, ओरिजिनल स्टेट में जाओ। जब आप आपके अंदर चले जाएंगे उससे जुड़ जाएंगे। तो अगर आप खुद से जुड़ गए, खुद को पा लिया तो उसको पा लिया, खुद को जाना तो उसको जाना। तो जब आप खुद को जान जाएंगे तो परमात्मा स्वरूप ऊर्जा आपकी आंखों में, आपकी बातों में, आपकी हर कृति में दिखेगी। ये जो गलत लोग गलत बात कर रहे हैं, देखो ना, भगवान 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 आप कहते हैं, और भगवान के नाम पे अगर आप किसी प्राणी की हत्या कर रहे हो, तिरुपति चले जाते हो, शिरडी चले जाते हो, कोई हज को जाता है, कोई चर्च को जाता है, और जाते समय क्या करते हैं वो लोग? वो लोग दारू पी के जाते हैं। तो क्या इसने जान लिया? अगर आप किसी बकरी को, अगर आप किसी को या मुर्गी को, अगर आप किसी प्राणी को मार रहे हो तो कहाँ जाना है? अरे सब लोग जिन्होंने, जो सच्चे संत है, उन्होंने क्या कहा है? मनुष्य की सेवा यही है भगवान की सेवा, ईश्वर की सेवा। पर अभी क्या हो रहा है? अभी सिर्फ नमस्कार करना बस इतना इंपॉर्टेंट है। उसने जिस रास्ते पे हमें जाना चाहिए, जाने को रास्ता दिखाया है उन्होंने, वो रास्ते पे कोई चल नहीं रहा है। अहिंसा परमो धर्म भगवान महावीर ने सिखाया है, प्रज्ञाशील करुणा भगवान बुद्ध ने सिखाया है। तो अगर मैं महावीर जी को मानता हूं, अगर मैं बुद्ध को मानता हूं, कृष्ण भगवान ने ये कहा है कि सब तरफ मैं हूं, जान लो, वो एनर्जी के बारे में कह रहा है। तो इन भगवान ने जो, इन भगवान को जानने वालों ने जो कहा है, क्या आप उनके रास्ते पे चले हो? अगर मैं बुद्ध, कृष्ण, महावीर, अल्लाह को मानता हूं और प्राणी की हत्या कर रहा हूं तो कहां पे है करुणा? मैं गुटखा खा रहा हूं तो कहां पे है करुणा? कहां पे है भगवान? इसलिए मैं क्या कर रहा हूं? भगवान नहीं है, भगवत तत्व है, देव नहीं है, देवत्व है। और जिन्हें देवत्व को जान लिया, जिसने भगवत्ता को जान लिया, वो है भगवान, वो है देव। ईश्वरत्व है, ईश्वरत्व को जानने तो आप ही भगवान हो जाएंगे।
अब भगवान थे तो अभी भी है, पर आप नहीं पहचानेंगे क्योंकि आपका ये नियम है समाज का। जब तक भगवान इन रूपों में है आप नहीं उसको मानेंगे, आप उस पे ही चिल्लाएँगे, आप पत्थर फेंकेंगे, मार डालेंगे और उसकी मूर्त बिठा के धंधे शुरू करेंगे। यीशु ख्रिस्त जी जब तक हमारे साथ थे शरीर से, हमने माना नहीं कि उनमें भगवान है, उनको ही मार दिया और उनका पुतला बिठा के अभी हम भगवान कह रहे थे उनको। संत ज्ञानेश्वर जी जब तक शरीर से हमारे साथ थे, साथ में भी नहीं रहने दिया, गाँव के बाहर हकाल दिया। और जब समाधि लेके वो शरीर से चले गए, अब ये लोग माउली माउली कह के दिंडी निकाल रहे, क्या इनको अधिकार तो भी है? माउली महत्वपूर्ण नहीं है, माउली के दिंडी का अध्यक्ष कौन है ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद की कितने नंबर की दिंडी मेरी है ये इंपॉर्टेंट है। और शायद आपने सुना भी होगा कि गणपति विसर्जन कब मुझे करना है, मेरा पहला है गणपति, इन बातों पे से एक दूसरे को मार दिया है, खून कर दिया है। तो क्या सच में इन्होंने भगवान को जाना है? इन्होंने सिर्फ मूर्ति को भगवान कहा है। भगवान तो अमूर्त है, देवत्व है, सब तरफ है। देवत्व माने वो शांत स्वरूप चेतना, और जिसने उस देवत्व को जान लिया वो है देव, वो है भगवान। तू भी है, मैं भी हूं, सब तरफ है, पर आप नहीं जानेंगे। कहां पे है कृष्ण? तुझ में मुझ में सब है, कृष्णत्व है, पर आप ढूंढ रहे उस बांसुरी वाले को। कहां पे है राम? आप ढूंढ रहे हो उस धनुष्यबाण लेने लेके आने वाले उस मूर्ति को। आत्मा राम अंदर देखो, कृष्णत्व देखो अपने अंदर। बस आप मजहब, आपका धर्म, आपका भगवान की मूर्ति, बस ये इंपॉर्टेंट है। कलर इंपॉर्टेंट है, किसी को भगवा चाहिए, किसी को ब्लू चाहिए, किसी को हरा चाहिए। अरे किसने निर्माण किया है ये सब कलर? जिसने निर्माण किया है ना, वो है भगवान। और उसके जानने के लिए, उसे जानने के लिए, उसे महसूस करने के लिए रास्ता है ज्ञान योग ध्यान शिविर। आओ, कोई मस्जिद हो या कोई मंदिर हो जो एकदम फेमस है, समझो एक साल के करोड़ों रुपए जो उनमें आते हैं, हमने अगर ऐसा किया तो वो रुपए इकट्ठा किए, और जो सच में गरीब लोग हैं, सुसाइड कर रहे हैं क्योंकि उन्हें सीखना है, उन्हें खेती करना है, पर उनके पास पैसे नहीं है, तो लिख के दो, उधार दो, और उनसे कहो कि जब आपके पास पैसे आ जाएंगे, अब ये उधार लो, लिख के लो और आप वापिस करो। हमें करेंगे, लोग प्रामाणिक होते हैं, पर आप नहीं देंगे उन लोगों को, क्योंकि भगवान उनमें नहीं है।
आप उस मंदिर के जो दीवार है उस दीवार को सोने की करेंगे। जिन संतों ने ये कहा था कि भाई मुझे पैसे नहीं चाहिए, उनकी दीवारों को, उनके मंदिर के दीवारों को आप सोना या चांदी लगा रहे हो, क्योंकि आपके लिए भगवान है सिर्फ मंदिर में। और इसलिए मंदिर में जाने वाला आदमी और मंदिर से बाहर आने वाला आदमी चेंज नहीं होता है, वो चेंज होता है सिर्फ मंदिर में, आपके भगवान सिर्फ मंदिर। संत ज्ञानेश्वर जी, एकनाथ महाराज, नामदेव महाराज, भगवान बाबा, सेवालाल महाराज, नरहरि महाराज, तुकाराम महाराज, चोखा मेळा, जनाबाई, मीराबाई, कबीर जी, क्या कहा है इन लोगों ने, क्या कहा है? इनका जीवन देखिए, ये है भगवान को जाने हुए लोग, भगवत तत्व को जाने हुए लोग। क्या इनमें से एक, एक भी संत जो सच्चा संत है, उसने कभी दूसरे प्राणी की हत्या करके खाया, मांसाहार किया? नहीं कर सकता, नहीं कर सकता, क्योंकि उन्होंने उन प्राणी में ही नहीं, कण कण में परमात्मा देखा है। बहुत कुछ कह सकता हूं, बहुत कुछ कह सकता हूं, पर ये कहने की नहीं, ये मौन होके जानने की बात है। तो ये है सच बात कि मंदिर में ऐसी घटना क्यों घटते हो, क्योंकि आप मंदिर में जाते हो पर परमात्मा के साथ नहीं होते हो। परमात्मा है आपके अंदर, आप होते हो बाहर। और इसीलिए पहले भारत में गुरुकुल थे, खुद को देखना सिखाते थे। कहाँ घटती थी पहले ऐसी घटनाएं? आ गए सिग्नल। तो अभी मैं जाता नहीं, बताता नहीं हूं, आप सब साथ में रहो। मैं कभी जानबूझ के भगवान के मंदिर में जाता नहीं हूं, क्योंकि मेरे लिए आप मत जाओ ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं कि ये मैंने महसूस किया है कि सब तरफ वही है, तो वहीं पे कि मैं क्यों जाऊं, मैं जाता नहीं ऐसा भी नहीं। मुझ में है तो वहां पे भी है, सब तरफ है। जब आप ये महसूस करेंगे तो जहां पे आप देखेंगे, जिन लोगों को आप देखेंगे, उनमें ही आपको भगवान दिखेंगे। तो सब साथ रहिए, भगवान को जानिए।
फिर से हम बातें करेंगे। अभी क्या हो रहा है, ये बार बार ये सिग्नल की वजह से ये टूट रहा है मेरा आपसे कांटेक्ट, तो फिर मैं आपसे बातें करूँगा। ये वीडियो ज़रूर ज़रूर शेयर कीजिए अगर आपको कुछ यहाँ से मिला, क्या है भगवान तो। और खुद के अंदर की जो परमात्मा जो शक्ति है, परमात्मा जो बैठा है, जो शांत स्वरूप शिव चेतना है, उसे जानने के लिए ध्यान कीजिए, प्राणायाम कीजिए, भजन, ये सब मार्ग है। कहीं पे भी जाइए, ये सब मार्ग है। तो फिर मिलेंगे हम और जय गुरुदेव। दो तारीख को, दो मई को बच्चों का शिविर है, आप आइए। बीस मई से तीस मई तक शिक्षक प्रशिक्षण वर्ग है। आप सब लोग वो जो क्वेश्चन मैंने दिए हैं वो क्वेश्चन उसे आंसर लिखिए, आइए। वो ये सब मार्ग है। तो आपके अंदर का जो कण कण में बैठा हुआ जो शांत स्वरूप चेतना यानी भगवान है, उसको मैं प्रणाम करता हूँ। फिर मिलेंगे। जय गुरुदेव।